रहा है। पहले रेयरली लोगों में देखने को मिलता था, बट आजकल कॉमनली लोगों में Cancer देखने को मिल रहा है। Cancer के ट्रीटमेंट की बात की जाए तो इसके लिए लोग रेडिएशन थेरेपी करवाते हैं, कीमोथेरेपी करवाते हैं, सर्जरीज भी करवाते हैं और आजकल एक न्यू ट्रीटमेंट आ चुका है इम्यूनोथेरेपी, जो कि आउट ऑफ कंट्री बहुत ही ज़्यादा चलन में है, आउट ऑफ कंट्री बहुत फेमस है। जैसे यहाँ से भी बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ जाके आउट ऑफ कंट्री अपने Cancer का ट्रीटमेंट करा के आते हैं और वो वापस पहले जैसे स्वस्थ हो जाते हैं। और इम्यूनोथेरेपी इस समय हमारे इंडिया में भी पॉपुलर हो रहा है, कुछ टाइम से इंडिया में भी इसको यूज़ किया जा रहा है। और इम्यूनोथेरेपी के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। इवन आप रेडिएशन थेरेपी देखेंगे तो रेडिएशन थेरेपी ट्रीट की जाती है बॉडी से Cancer सेल्स को ख़त्म करने के लिए, लेकिन ना सिर्फ Cancer सेल्स मरते हैं, बॉडी से अच्छे सेल्स जो हमारे इम्यून सेल्स होते हैं, ब्लड सेल्स होते हैं, वो भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है और वो उससे रिकवर की क्षमता खो देता है। कीमोथेरेपी की बात करें तो उसमें भी हाई केमिकल ड्रग्स, मेडिसिन्स का यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम पूरा सस्प्रेस्ड हो जाता है, वो बीमारी से लड़ने की क्षमता ही मतलब खो देता है। और इसके भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाना, बाल झड़ना और भी डाइजेस्टिव रिलेटेड प्रॉब्लम होना, ऑर्गन डैमेज होने के चांसेस होना। सो रेडिएशन थेरेपी, कीमोथेरेपी के दोनों के ही बहुत हार्मफुल साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। और इम्यूनोथेरेपी की बात करें तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। और इम्यूनोथेरेपी में क्या होता है कि आपका इम्यून सिस्टम ही आपको Cancer से लड़ने में मदद करता है। इसमें दो तरीके से थेरेपीज़ की जाती है। सबसे पहला तो स्टिमुलेट करते हैं, प्रमोट करते हैं और बूस्ट करते हैं हमारी बॉडी के नेचुरल इम्यून सिस्टम को, ताकि वो अच्छी तरीके से डिफेंस कर पाए, वो फाइंड कर पाए Cancer सेल्स को और उन पर जाके अटैक करके उनको डिस्ट्रॉय कर पाए। दूसरा ऑप्शन होता है लैब में ही ऐसे सब्सटेंस तैयार किए जाते हैं जो कि आपके इम्यून सिस्टम कंपोनेंट्स जैसे होते हैं और इनकी हेल्प से रिस्टोर करते हैं, इम्प्रूव करते हैं इम्यून सिस्टम को, ताकि वो Cancer सेल्स को फाइंड करके उन पर अटैक कर पाए, उनको डिस्ट्रॉय कर पाए। सो Hemohim क्या करता है? Hemohim तो नेचुरली जो फर्स्ट थेरेपीज देते हैं इम्यूनोथेरेपी में, वो तो नेचुरली ही आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, प्रमोट करता है, स्टिमुलेट करता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है आपके इम्यून सिस्टम को, ताकि आप हर बीमारी से लड़ पाएँ या आपको हर बीमारी से लड़ने में सक्षम बनाता है। सो इम्यून सिस्टम का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। सो अब तक के वीडियो से आप समझ गए होंगे इम्यून सिस्टम की इंपॉर्टेंस और किस तरीके से आप इसको हेल्दी बना सकते हैं। एंड इम्यून सिस्टम को आप जितना फ्यूल देंगे ये आपको उतनी ही तेज़ी से रिबिल्ड करने में हेल्प करेगा। And Hemohim is the best fuel for your immune system. ये आपको हर तरह की बीमारी से बचाने में हेल्प करेगा और Cancer जैसी भयानक बीमारी से रिकवर करने में भी आपको मदद करेगा। सो Hemohim को अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर मिलेगा, आप कॉल करके ऑर्डर।